नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NWINews WorldIndia में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। Corona vaccination को तीन दिन हो गए हैं, लेकिन इस अभियान में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ रहा है। राजधानी Delhi में Cowin App को लेकर काफी दिक्कतें आ रही हैं। कुछ लोगों तक मैसेज नहीं पहुंच पा रहे हैं। कांग्रेस नेता rahul गांधी के द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने से पहले भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष JP Nadda ने उन पर सवालों की बौछार की। JP Nadda ने लगातार कई Tweet किए और पूछा कि कांग्रेस पार्टी चीन के मसले पर झूठ बोलना कब बंद करेगी। Mosam विभाग ने अलर्ट किया है कि अगले तीन चार दिनों में Delhi का न्यूनतम तापमान तीन डिग्री तक जा सकता है। पिछले कई दिनों से Delhi-NCR में कोहरे का कोहराम जारी। और वहीं Surat में Damper ने फुटपाथ पर सो रहे अठारह लोगों को कुचल दिया। हादसे में पंद्रह लोगों की मौत हो गई है। पुलिस का कहना है कि मरने वाले सभी मजदूर हैं, Rajasthan के रहने वाले हैं। फिलहाल घायलों को अस्पताल में किया भर्ती। भारत में corona virus के मामलों में भारी गिरावट। पिछले चौबीस घंटे में दस हजार चौंसठ नए मामले रिपोर्ट किए गए। इसी दौरान एक सौ सैंतीस लोगों ने संक्रमण के चलते अपनी जान गंवाई। goa की रहने वाली सोलह साल की किशोरी पानीपत प्रेमी से मिलने पहुंची, जिसके बाद प्रेमी ने उसके साथ दुष्कर्म किया और फरार हो गया। युवती ने घर जाकर आप बीती सुनाई, जिसके बाद किशोरी के परिजनों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। और वहीं फिरोजपुर में एक कमरे में अंगीठी जलाकर सो रहे परिवार के तीन सदस्यों की मौत हो गई है। मृतकों में महिला और उसके दो बच्चे शामिल हैं। पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा और कार्रवाई शुरू की है। सहारनपुर में एक शख्स ने खुद को गोली मारकर आत्महत्या कर ली। घटना की जानकारी लगने पर जिलाधिकारी और एसएसपी मौके पर पहुंच गए हैं। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने युवक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मेरठ में पुलिस गौकाशी के आरोपी को पकड़ने गई थी। इस दौरान आरोपी के परिजनों और ग्रामीणों ने पुलिसकर्मियों पर हमला कर दिया। हमले में कई पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं। घटना की जानकारी लगने पर पुलिस अधिकारी मामले की कार्रवाई कर रहे हैं। बाराबंकी में घर से लापता हुई युवती की हत्या कर दी गई है। उसका शव एक खेत में मिला। ग्रामीणों ने इसकी सूचना पुलिस को दी है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मामले की तफ्तीश शुरू की। बिहार के गया में एक भांजे ने अपने ही मामा की सुपारी देकर हत्या करवा दी। दरअसल इस शख्स को अपने मामा की साली से प्यार हो गया था। ऐसे में दोनों के बीच विवाद बढ़ने लगा था, जिसके बाद हत्या को अंजाम दिया गया। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। अमेठी में मशीन में फंसने से एक युवक की मौत हो गई, जिसके बाद इलाके में हड़कंप मच गया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मामले की तफ्तीश की जा रही है। पंजाब में लुटेरे ने दो शख्स को गोली मारकर नकदी छीन ली है। दोनों घायलों को निजी अस्पताल में दाखिल करवा दिया गया है, जिसके बाद पुलिस और बदमाशों में मुठभेड़ भी हो गई है। मुठभेड़ के बाद बदमाशों को गिरफ्तार किया गया। बस्ती में पुलिस टीम और बदमाश के बीच मुठभेड़ हो गई। इस दौरान एक पुलिसकर्मी और एक बदमाश घायल हो गया। पुलिस ने दोनों घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भर्ती करवाया। Delhi में एक मैदान में क्रिकेट खेल रहे एक शख्स की चाकू मारकर हत्या कर दी गई। पुलिस ने तीन किशोरों को पकड़ लिया। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। Delhi के न्यू अशोक नगर में एक शख्स का शव मिला, जिसके बाद पुलिस ने हत्याकांड का खुलासा कर दिया। पुलिस के मुताबिक रिक्शा लूटने की नीयत से आरोपियों ने शख्स की हत्या की थी। फिलहाल पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
पलवल में हत्या के मामले में कोर्ट से बरी होकर आए एक युवक पर तीन लोगों ने अंधाधुंध फायरिंग कर दी। गोली लगने से युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। फिलहाल युवक को Delhi के अस्पताल में भर्ती किया गया है। वहीं पुलिस ने इस मामले में तीनों आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज कर लिया है, जांच शुरू की है। बाड़मेर में बदमाशों ने युवती के साथ दुष्कर्म कर हत्या कर दी। घटना के बाद आक्रोशित लोगों ने हाईवे को जाम कर दिया और प्रदर्शन किया। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, बदमाशों की तलाश शुरू की। गुरुग्राम में सुबह एक क्रेटा गाड़ी में अचानक आग लग गई। देखते ही देखते गाड़ी आग का गोला बन गई। चालक ने गाड़ी से कूदकर अपनी जान बचा ली। सूचना पर पहुंची फायर ब्रिगेड की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। जयपुर में किडनैप किए गए मासूम की हत्या कर दी गई। हालांकि पुलिस ने किडनैप कर हत्या करने वाले आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। आगरा में बेखौफ मनचलों ने स्कूल से लौट रही साइकिल सवार नौवीं की छात्रा को टक्कर मार दी, जिसके बाद छात्रा घायल हो गई। पीड़ित परिजनों ने पुलिस से मामले की शिकायत की है। फिलहाल पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। ब्रिस्बेन में खेले गए चौथे टेस्ट में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को तीन विकेट से धूल चटाते हुए टेस्ट सीरीज दो एक से जीत ली। भारत ने लगातार दूसरी बार ऑस्ट्रेलिया को उसके ही घर में टेस्ट सीरीज में पटखनी दी है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की और लिखा, लंदन जा रहा हूं, मुझे पता है कि वहां की हालत कैसी है। The show must go on. Web series Tandav पर सरकार का शिकंजा कसता जा रहा है। बढ़ते बवाल को देखते हुए अली अब्बास ने माफी मांग ली। उन्होंने कहा है कि कास्ट एंड क्रू ने कभी भी किसी व्यक्ति, जाति, समुदाय, धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने की मंशा नहीं रखी। आलिया भट्ट को शूटिंग के दौरान सांस लेने में तकलीफ, भारीपन और कमजोरी महसूस होने लगी, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती किया। फिलहाल पाँच मिनट पच्चीस खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए NEWZ World India के साथ। नमस्कार।